काली कलबटे वाली तेरा वचन ना जाए खाली आप सोच रहे होंगे कि आज ये कामेडी सर्कुस एक ग्रेव्याड में आज की हमारी थीम ही होरर है तो तयार हो जाएए क्योंकि अब इस सर्कुस की कबरे खुलेंगी कामडी के कंकाल बोलेंगे कुछ फूट पिशांच माक्स देंगे और मैं ये खोनी तमाशा देखूंगी उसे पहले के हम आपको हमारी भूतों की टोली से मिलवाएं प्लीज वेलकूम आर एंपायर्स सीरियल लेडी किलर्स अजे जडेजा एंड शेकर सुमन और जोरदार तालियां हमारी होरर जोडियों के लिए अंदेरी रात में सी ग्रेड होरर फिल्म की उंची हेरोईन से एक बॉना भूत मिलने आया जब देनी चाही बॉने राजा ने हेरोईन निगार की बली तो मची कैसी हाल बली आईए देखते हैं प्रिजेंटिंग राजा इंडेगार एए एए क्या साड़ बोरिंग सॉंग बजा रहे हो अरे राम से फिम्स की हरोईन हूं मैं मुझे जरा गॉर से देखो और कुछ धंका बजाओ हाइएएएएएएएएएएएएएएए हाहह यह भूतू अाह तुम्हें मेरे से डरनी देख रहा है तेरे से डर हुँ में अरे राम से फिल्म की हिरोईन हु पुद से डरावने तुछ से डरावने तो मेरे फिल्म के हीरो होते हैं čु यहां क्यों आया है बर्गर खाने अरे तेरा खून पिने आया हुँँँँँ! मारा क्यूँँ? अबे! ये भी कोई तेरा ताइम है आने का? अरे बूतों को तब ही आना चाहिए जब हरो ईया तो सो रही है या तो नहा रही है अब ये बूतों को टाइम टेवल किसे ने रख दिया? मेरे प्रोड्यूसर ने वह भूतों को तब ही भेचता है जब या तो मैं सो रही होती हूँ या तो नहारी होती हूँ तो वो कब हता है मैं फिल्मी भूत नहीं हूँ, मैं असली भूत हूँ, तेरा खून पीजाओंगा अच्छा, कैसे पिएगा? इम्रान आश्मी की तरह तेरी करदन है दांड मार के प्यूँगा और कैसे प्यूँगा? अबे, मेरे घुटने तक तो पॉस्ट नहीं पा रहा है मेरे गर्दन तक कैसे पोँचेगा? ये तो मैने सोचे ही नहीं यार अब क्यू मारा? क्योंकि तुने बिल्कुल मेरे प्रडूसर जैसी हरकत की है वो भी बिना सोचे समझे मुझसे कोई भी सीन करवा लेता है अब भाते बहुत होगी अब जल्दी से लेड़ जाओ, प्लीज अब क्यू मारा? तेख, मैं सिफ गुड लुकिंग भूतों के साथ बैच सीन करती हूँ मुझे बैच सीन दी कहाना मैं तुम्हे इसले लटाने की बार कर रहा हूँ कि मतरा खून पीके बली तेसको और मेरी मनद पूरी हो सके अच्छा, क्या मनद है तेरी? मैं बूतों का प्रेजिनेंट बनना चाहता हूँ यार अज़ कर प्रेजिनेंट को कोई इंपॉर्टेंस नहीं देता तो एक काम कर तू तू फिल्मों में काम क्यों कर लेता यार मुझे काम देगा कॉर मुझे एक्टिंग नहीं आती लो देनुमोर्या को आती है क्या मुझे दास नहीं आता है सन्नी को आता है क्या मेरी हट वह जोटी है एक मिने दिखा राजपल याद अतनी है ना मेरे सिक्स बैक भी नहीं है योड यह कितनी कम्या निकाल रहा है भूत है आमर छान आमर कहान तो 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 तेरे से थोड़ा लंबा होगा ना? अरे इसकी लंबाई की बाद निकर रहा हुँ मैं, दांटों की लंबाई की बाद कर रहा हुँ मैं ओ बिचारा, मुझे तचसे बहुत सिंपती है तो फिर बली देने के लिए त्यार हो जाओ सुन मेरा मने का कोई मूडनी है, सब्जा गया? अगर तो बली देने के लिए इतना ही उतावला हो रहा है तो एक काम कर यार, इसकी बली चढ़ा दे अरे नहीं, इसकी रखों में ते मेरा खून दोड़ रहा है चा बख रहा है अरे सच्छी आगा मियार, पिछली आमावस की रात को में इसको उठा के लेके आगया है, इसको खून चूसरे की बोग कोचिच की लेकिन ये ब्योश होगी, एक बंध खून नहीं मिला पता है तो खून की बोदले अपनी देनी पड़िए इसको पता है, उसके पार जाने मुझे दर लगता है, पता है, उसका पार्टन काम्री है ना उसकी फोटो दिखा दिखा के तो हम अपने बच्चे डराते है तो कितिना बॉरिंग भूत है भूत हमारे फिल्मों में होते हैं इतने इंट्रेस्टिंग मैंने सुना है, हाली में अजे जड़ेजा और विनोद कामली की एक होरल फिल्म र्लीज हुए है तुझे किसे बता कि वह और फिल्म थी? अरे बताना किसने यार जो फिल्म देखे आ रहे थे उनका चेहरा सफेद बढ़ा हुआ था अरे जुड़ बलता है, वो फिल्म देखने कौन गया था? अरे वो फिल्म तो विनोद कामली और अजे जड़ेजाने भी नहीं देखी अरे मैं सच कहारा हुआ हूँ यार नहीं कि इनम्रा शुरूती तो पूछलो यार यही तो गई थी तब ही इतनी सभेद है और अरे तो मैं ने बता नवस को बलाता हूँ इतरा अरे तो वैंपार्यस कैसी लगी आपको ये भूत या मुलाकात? अर्श्य कैसी लग्वार्ण पूछलो के अरे बतार नहीं हिए ठीस लग्षानी है ये तो ये टूजाव काम किया बहुत ये नहीं हुआ आप दोनों ने ही इतना सुल्जाव काम किया है बहुत बढ़े निगार्य निगार्यार्य और ये वर्ण तो बढ़े आफ ये रूज तो आपको सिर्फ दस ही बेता है दस कोई अपको लोग अजय राजा यू अजय अजय आपको अजय आपको दराने के लिए होते हैं आपने डराया भी और हसाया भी और वह बहुत रेर क्वालिटी है किसी आदमें ना अगर मेरे पास दस से जादा मांक्स दे सकता तो मैं शायद आपको दस से जादा देता लेकिन इस वक्त मैं वे बहुत Thank you Thank you Thank you, thank you so much Thank you Thank you, thank you, thank you, Raja Thank you, Raja जाइको Okay Thank you Thank you बहुत के बारे में वैसे तो सभी जानते हैं लेकिन अपनी नॉलिज बढ़ाने के लिए चलिए ट्यून करते हैं रजत वर्मा की आपकी अदालत में जहां वो ले रहे हैं एक भूतनी का एक्स्क्लूजिव इंटर्व्यू Presenting Roshni and Kuldeep Prionka Sine नामस्कार मेहुट अजसरमा यहे मेरे बाप की अदलत है इसलिए मेरे बाप की अदलत में आपका स्वागत है आज हम आपको भूतों की दुनिया की जानिमानी स्प्सिया से मिलवाएंगे जिनका दाम है Priyanka Sane जी हाँ, भूत बल्ड की मिस बल्ड और एक सुपर मॉडल अदालत में हाजिर हो रही है, प्रियंका सेन भूत नी आपको अदालत में हाजिर होने के लिए कहा गया है, कैट बॉक करने के लिए नहीं मैं सुपर मॉडल हूँ, हम ऐसे ही चलते हैं लेकिन आपने इतना मेकप क्यों किया हुआ है, लोगों को डराने के लिए आपको नहीं लगता कि अगर आप ये नहीं करती तो लोग जादा डरते वेहराल बाप के अदालत में आपका स्वागत है, इस अदालत में जजेच के सामने आप पर मुकदमा चलाय जाएगा, आरोप लगाय जाएंगे, सबसे पहले दर्शकों को ये बताई कि आप भूतनी कैसे बनी, बचपन से तो मैं एक हिरोइन बनना चाहती थी, और बन भू कि क्यों थी, और शरीप थी, तो हिरोइन बनने क्यों आई थी, आप मुझे ये बताईए कि फिर उसके बाद आपने क्या किया, जी, मैं दिली से मुंबाई आ गई, हिरोइन बनने, और जिस भी डारेक्टर प्रड्यूसर से मैं मिली, उसने मुझ से, उसने आपको कॉम्पर करने के लिए पहले से ही तयार थी, लेकिन प्रॉब्लम कुछ और हो गई, जब आप कॉम्परॉमाइस करने के लिए तो फिर क्या प्रॉब्लम हो गई, जब मेल डारेक्टर आपसे कॉम्परॉमाइस करने के लिए कहता है, तो ठीक है, लेकिन जब फीमेल डारेक्टर आपस अच्छे उसके बाद आपने क्या किया देखे उसके बाद में टेलेविजिन इंडस्ट्री में आ गई और सीलियल्स में मैंने ट्राइ किया काफी जगा ओडेशन देने गई फिर मैं लाला जी टेली फिल्म्स में पहुंच गई और वहां मुझे अपने टैलेंट के दम पर काम तो दर्शकों को बताईए कि आपने सुसाइट कैसे किया आत्मात्या का कौन सा तरीका आपको पसंदाया पहले मैंने सोचा कि मैं तेरावे माले से जंप मार लूंगी लेकिन उसमें तो शकल सूरत बिगड़ जाती तो मैंने वो आइडिया डॉप कर दिया फिर मैंने सिचा कि मैं पंखे से लटक कर अपने आपको फासी पे चड़ा लूगी लेकिन उसके लिए पंखा बंद करना पड़ता और मॉंबाय में तो इतनी गर्मी है आप इतनी कंफ्यूज की हुदी कि आप पहली बार मर रही थी तो फाइनली दर्शकों को ये बताईए आपने आत्मात्या का कौन सा तरीक अपनाया जो आपको पसंदाया मैंने बहुत सारी नींद की गोलिया लेली और सोते सोते में कब मर गई मुझे पता ही नहीं चला ये थी भूतनी प्रियंका सेंज जो सोते सोते कब मर गई ने पता ही नहीं चला हाला कि सोते सोते कुछ भी हो जाता है पता नहीं चलता बहराल आप परारों के आप लोगों को डराती है आखिर कौन-कौन से वहत करने हैं जो आप लोगों को डराने के लिए इस्तिवाल करती है आपको नहीं लगता कि ये बहुत ओल्ड फैशन और मनोटोनस तरीका हो गया है अजिए वो तो में सबसे पहले करती हूँ उसके बाद आदमी को अकेले में अंधेरे में ढूनती हूँ छिवर उसकी आसबास की चीजों को हिलाने लगती हूँ जिए उसके बाद सफेद साडी पहन कर उसकी खिर्की के बहार दिखती हूँ अगर वो फिर भी ना डरा तो तो मैं अपने अक्सेसरी का इस्तमाल करती हूँ यह लंबे-लंबे दाथ यह नुकी लेना खून यह कांटाक लेंस और साउंड एफेक्ट्स अगर वो फिर भी ना डरा तो तो फिर मैं समझ जाती हूँ कि यह मीडिया वाला ही होगा और मैं डर के भाग जाता हूँ लेकिन आप पर तो आरोफ है कि आप लोगों का खून भी पीती है यह आरोफ तो आप पर भी है जी वहराल आप यह बताईए कि आपकी निजी जिन्दगी कैसी है आप काम कैसे करती है आपकी दिन चर्या क्या है देखी हमारी तुर रात चर्या होती है रात के बारा बजे मैं सो के उड़ती हूँ फिर में अपना मेकाप एकप करती हूँ उसके बाद बाम्बे से बाहर किसी हाईवे पहुंच जाती हूँ और वहाँ टांग दिखा के लोगों से लिफ्ट मांगती हूँ की जैसे ही कोई गाड़ी रोग के खिड़की नीचे करता है उसे अपनी सेक्सी सी आवाज में पूछती हूँ हाई हैंसम मुझे दोगी क्या लिफ्ट उसके बाद उसकी गाड़ी में बैट जाती हूँ और थोड़ी ही दूड़ पर असली डरावना रूप दिखा देती हूँ और गाड़ी का अक्सिदें हो जाता है आपको नहीं लगता के आपकी बज़े से एक सरीफ आदी की मौत हो जाती है राद के बारा बजे लड़की की टांग देखके गाड़ी रोकने वाले को शरीफ नहीं कहते एक बार में बुड़ी बन के खड़ी रही थी राद भर किसी नहीं दी रिख्शा कर वापिस खर जाना पड़ा मुझे इस दुनिया की जो टेलिविजन इंडस्ट्री थी फिल्म इंडस्ट्री थी इसमें आपकी वो तमना अधूरी रह गई कि आपको नहीं लगता जी नहीं वो तो मैं अभी पूरी कर लेती हूं किसी की भी बॉड़ी में अंदर खुसके तुम्हें क्या लगता है मर्डर में मलेका शेरावत ने जो कुछ भी किया वो उसने किया नहीं वो मैं थी और तो और अवार्ड विनिंग फिल्म रॉक ओन में अर्जुन रांपाल के अंदर में मैं ही खें एक रियलिटी शो और आता है कॉमेडी सरकस उसमें आप किसके अंदर थी तुम्हें क्या लगता है अर्चना पूरान सिंह इतना खुदी हस लेती थी ये थी भूतनी प्रियंका सेन, भूतबल की मिस्वल्ट और एक सुपर मोडल इनकी दलीले और आरोप लगाए गए अज जानती जजिस्टी कि उनका क्या फैसला है बावाँ इस इंटर्व्यू पर आपके क्या व्यूज हैं शेकर इतना डरावना परफॉमेंस इतना सरहनिय परफॉमेंस इतना असरदार परफॉमेंस कि खुशी के मारे सारा खुन सूग गया आप लोगं का प्रोजेक्शन वस अधिक्षिटो था कि खुशी के फैसे लिए यूज़ किसी को भी रोके शरीफ आपी रोख सकता है मैं और शेकर जी भी शायद रूख जाएंगे रहता इंक फाबलस परफॉमेंस बहुत रेरली अमने टीवी पे अजे शर्मा जी जो रज़त शर्मा जी है उनको जवाब द किसी को सुनानी लेकिन आपने जो दो तीन उनको मारे हैं वापस I think script was excellent Runs की कोई कमी नहीं है Another perfect 10 Thank you, thank you Roshni, thank you Kuldeep Dracula, Bhut, Rehman ले जा रहे हैं चुड़े रक्षंदा को अपनी पहली खुनी डेट पर देखिये, कैसी रही भूतों की ये रूमांटिक शाम इस भूतियाग्रेवयाद में प्रेदिंग रक्षंदा रहमान आईगा, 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 आईगा आने वाला, आईगा, आईगा हे शेटान, नजानी वो कब आएगा, मैं कब से इंतिजार कर रही हूँ तुม ने बुगारा आए, हम चले आए मैं कब से सूच नहीं थी, कि मेरी स वीरान सी जिन्दगी में, किसी सुनसान गली से किसी कप्र को चीर कर, तुम आयगा मेरा डरावना सा सपनो का राज को और मैं भी कब से इंतजार कर रहा था कि कब मेरे मुर्दा जिंदगी में आएगी वो हसीन डायन दोगा जमी के नीचे से या किसी किले की दीवार के पीचे से आकर मेरे भयानक सपनो को साकार करेगी वाँ वाँ बहाँ गई रहाँ वाँ भाँ गया शैतान मेरे सुनली तुम कितनी खुबसूरत और डरावनी हो वाँ तुम पहली ही डेट पे लेट लेट क्या करे हम लोगों की नाम क्या के लेट लगा हुआ होता है ना मैं तुम्हारे लिए कुछ लाया हूँ क्या? ये प्यारी सी क्रीम फियरेन अगली इसे लगाते ही तुम और भी डरावनी हो जाओगी अब शुरूती को देती हूँ, इस्तिमाल के लिए अच्छा तो फिर चले डिनर पर नहीं, अभी तो हमारी डेट शुरू ही है चलो पहले किसी डरावनी बरगत की नीचे बैठके डरावनी सी हरकत करते है क्यूं? क्यूंकि हरकत में ही बरकत है हुँ, एक काम करते है वचल नहाला कबरिस्तान खुलाई ना बहाँ चलते है नहीं, वहाँ नहीं जाएंगे मैंने सुनाए वहां के मुर्दे बड़े ठरकी है वो कबर की दीवार से टान लगाए सारी गंदी गंदी बातों शुल लेते है क्या जमाना आगया है शैतानियत नाम की तो कोई चीज नहीं रही लेकिन तुम क्या चीज हो अहा अच्छी लग रही हूँ बहुत अच्छी तुमारे खुसूरत लाल-लाल होट ऐसा लगता कोई जिंदा इंसान का फेपड़ा खा क्या रही हूँ शोशी कितना प्यार करते हूं इतना करता हूँ कि मैं तुमारे लिए अपनी जान भी दे सकता हूँ जान कैसे दोगे? तुम तो पहले से मरे हुए हो ना अच्छा मरने से याद आया तुम कैसे मरी? अ.. चलू भर पानी में डूपकर कौन था वो? कैसे हुआ? बताओ जल्दी बताओ वो जो हुआ वो बताने वाली नहीं, दिखाने वाली चीज है कुछ और बात करते है ना? घर पे कौन कौन है? घर पे, घर पे मेरा भाई आत्माराम मेरी बहन डाइन और महेंगाई में एक-एक माबाप ओ, बात क्या करता है? बाप वो टीचर है वो छोटे-चोटे बच्चो को ना सुंसान गली की पीछी कबरस्तान है कैंसर है कैसे हुआ? वो मेरे बाप का खून पीती थी और बापको पहले सही ब्लाटिया थी अच्छा, उनको कैसे हुआ? वो उनोने गल्ती से एक दिन ना एक पॉलिटेशन का खून पी लिया एक बाद बोलू, तुम इसे शादी करो दिना Of course, why not? something is better than nothing लेकि मुझे बात बता मुझे बात बता मुझे पहले तुमारा किसी बूतनी से चक्कर तु नहीं था नहीं था नहीं था नहीं अफैर अफैर नहीं था खाली एक इन्फैट्वेशन था एक वो जो ना वो लेकिन घरो मत, हमारी शादी बड़ी धुम्दाम से होगी देखना मैं इतनी आन, बान और शान के साथ काली लंडी घोडी प्याँगा तुमारे लिए और हमारे खांदान वाले भी तुमारी स्वागत में कोई कसर नहीं छोड़े सब लोग मिलके गाएंगे से फैमिली आएगी और एक VIP guest भी है राम गोपाल वर्मा उन्हें मत बुलाना उन्हें हम लोगों ने बिरादेरी से बाहर निकाल दिया है एक साथ पाँपाँ फ्लॉप हॉरर फिल्में दिये हैं जानते हूं उनकी वज़े से किनी बेज़ती होती हमारी बूतों को पही सीरिसली नही लेता को डरता भी नहीं हम से आज कल का इन्सान जब खुदा से नहीं ढरता तो भूस्से क्या तरहगा वाँ बात है ना तुमहारी काफी एंटेटेइनिंग है हमारी शादी में एंटेटेटेइन्वेंट होगा क्या मैंने काली हारी के रिगिस्तान से एक करोड नरकंगाल बुलाएं जो चर्मरहित, अस्त सहित, नंग धढ़न कोबरा डांस पेश करेंगे वाँ, रिल्येली, गाना सुझा है क्या, बिल्कुल, बाबु बजा दो जो, अरे भूदरा जा बाहर लाजा बाबु भूदरा बाहर अजा बताये शेकरण I am sure if cricket is a heculean task, then comedy is a draculean task. But you are a fantastic actor, entertainer. I would like to give you an eight. Eight points? Yeah. Ajay? Rehman ji, what you expected, the two or ten numbers of performances today, that's a little less. So from my side, Nine points. Thank you, Rakshanda. Thank you, Rehman. But one thing you want to say before, I know that we've never seen so good, and I can say that if the show is so good, it will be good. Wow, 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 wow. Thank you, Sheikhar. Thank you, Rakshanda. Thank you, Rehman. What do you think? Bhoots are very shaitan. They don't have any problems. So it's not like that. Look at the two old bhoots, who share their feelings with each other. They are coming to discuss Bhoots Kamali and Bhoots Rajbeer's family matters. Presenting Vinol and Rajbeer. मुर्ता हूँ मैं जीने के लिए मुर्ता हूँ मैं है लगता है नाइट वाह के लिए कुछ ज्यादा जल्दी आ गया मैं वैसे लोग ठीक ही कहते हैं यार शतानका काम जल्दी का आयो १ Primary मेरा गोस्ट का इथ यतने दिन क्या अलर बना रका है गुछ लेता की उने जी यार इस मर मैं कुछ लियानी जाता हूँ ऑस सोईता हूँ झोटे लड़के की शादियो जाए ना तो बस मुगती मिल जाए अईयो तुम्हेर बगु का नाम मुगती जिए अभे नहीं मुझा आतमा को मुगती मिल जाए अचा मुझे यह बता यार तेरा बेटा Jinga Lala कैसा है? Jinga Lala? Jinga Lala ने पराई ज्यान कर दिया, ji वाट जिद्धी रहे, बहुत जिद्धी खुन ने पीता है खाना माना खाता है? खाना तो नहीं खाता है, ji जोता है की खाऊंगा? हाँ तो खुन पसी नहीं की खाऊंगा? अँ बहले, बहले नहीं तो भूका ही सो जाओँ गाओ अभी कोने तो ठीक है जी हाँ लेकिन पसी नहीं कहां से लेकिया हूँ जी अभी मेरा भी बेटा एसे करदा था लेकिन अब तो इतना ड्रामना और खतर्नाक हो गया ना का दिन में चार बार अपनी माँ को इड़ा देता है अभी मेरा को बता है तू अपने लड़के के लिए लड़के देखने के लिए ता उसका क्या हूँ आ यार पोटो में तो वो बड़ी बदसूर तो ड्रामनी लग रहे हैं अगर जी यार जब मैं उसको देखने के लिए गया ना तो देखा इतनी सुन्दर और इतनी सिंपल मू कोड़ी खड़ाब हो गया यार मेरा और तो और उसका एक भी दांत मूँ के बार नहीं था यार उससे अच्छी तो तेरी बेटी परशाई है कम से कम चार दांत मूँ के बार तो हैं और उपर से इतने बिखमंगे निकले ना वो कमीनों ने एक कप खून तक निपूशा वहां अगर तीरी नजर में कोई मेरे लड़के के लिए भूतनी है तो अरे बूतनी है ना भाई भूत सिंह की लड़की आचा लोचीख बहुत की बट ही जी चिकनी चिकनी नी होगी चिकनी जी क्रणों तो मुझे ठीक आए है उसके साथ तो मैं शादी नहीं करूँगा उस आहाँ देखो तुम जादा उसके बारे में मत बोलो आशाँ मैं तुम यह जड़े जा ना बहुत बहुत मारेगा यार एक बार बताये यह जड़े जा कहूं ना तुम वापस बोला आशाँ अरे तुम मरने के बाद भी ने उसको जानती रे बाबा बहुत चीत मेरा मतलब है बात चीत शेकर विनोध तुम्हारी पोल तो यही खुल गई राजवीर ने बहुत इसको समान ले के कोशिश की लेकिन अखिला भूत क्या करेगा यह नो सेवन पॉइंट अजे राजवीर अनफॉचुनेट है क्यूंकि टांको राजवीर थांको विनोध बारी है अब हॉरर कॉमीडी के एक्स्ट्रा शॉट्स की फिल्मों की फेमिस कोमीडियन महमूद और वो कांडल लाइट दिखा कर तराने वाली नूरी मरकर आ रहे हैं इसी ग्रेवियार में तो आएए देखतेहिं कि इन ताजा भूतों की गुमनाम कहानी क्या है प्रेजेंटिंग वी आइपी एंड प्रेंज गुमनाम है कोई गदनाम है कोई यह चाइना का माल मीना इटल यू हाँ हाँ ठीक है तो में कहा गा रही थी हाँ यहा गा रही थी किसे को खबर कॉन है वो पदनाम है कोई कि वि बन्हें जाएभी मीन आसाँ तो में हई आने कि वाँ यहा सबी थी है आने का रहता है क्या हुआ दिल वाले है क्या हुआ थाय आए नए नवेली क्या खर्री तू मेरी हवेली काले अलू मैं नूरी हुँ नूरी तो काय को इतनी दूरी जर अनवदी का दू छार पपी दे क्या हुआ नूरी हुआ दे मेरी हशनत पूरी सड़े हुए केले के छिलके मैं उस थाइप की नूरी नहीं हुँ तो ये तॉर्श लिगे का मिलको टॉर्चर करने के लिए यह दूरी तूरी कि मुंबती कौन चला है वैसे भी जब में मुंबती जला कर रिकलती थी कोई मन चला मुआ उसे भूक मार के हापी बड़ दू यू बोलके चला जाता था उससे तो ये चाइना का माली अच्छा ना माल तो अच्छा हाई लिगी हे चाइन लगता नहीं है अबब महे में आपनी नीडेच के बात कर रही हो मैं आतमा हूँ आत्मा तो हहा तो यहं कहा मेरा खात्मा कर नेकली आए नेदी तू है कौन? तू है कौन? मैं भी भूत हूँ पर तू भूतनी का लगता तो नहीं है मुझे? ठाय! शक्कल पे लुको जा मेरे शक्कल चे तो विनोथ कामले भी क्रिकेटर नहीं लगता और मैं शक्कल से क्या लगती हूँ? तू तो प्ठागा तीरे, प्ठागा भाय, मैं मर चामा मर जाओगे याद है तू मरी कैसे रहै मैं एक औरत के पेटे से जन्मी मैं जनम के लिए मरन की बाता कर रहा हूँ पहले पूरी तरह जनम को इसरा चाशिक लिने का मैं बूतनी के तो मैं एक कहा थी? तुछ थिए औरत के पेट में थी। तुमे एक औरत के पेट थी जन्मे जब मैं पैदा हुई नर्स के हाथों से फस्ट पर गिर गई ऐसे मारी तू ? नहीं, मैं तपपाखाँगे वापस नर्स के हाथों में आगई इस प्रीम के साथ में पैदा हुई थी क्या जो टपा खागे वपस गौद में चले गई जब मैं पैतीस साल की जवान हुई पैतीस साल की जवान? हाँ तो इन्हें तीन सो साल में अरी होगी भाई बात को सुन हाँ जब मैंने अपनी जवानी के पैतीस साल में कदम रखा हाँ तो डाको ने मेरे घर में कदम रखा और मेरे गर का सारा सामान पहीं लुट लिया सामान फहीं लू लूट लिया वैशे है? यह वो इजद भू इंदम थै भाई हाँ मैं किसी कव मुह दिखाने लाइक नहीं रही क्या भोली? हाँ जरा मुझ तू दिखा थे रहा सच मुझ था तू तो वाक्चे में किसी को मुझ दिखाने के काबिली रहा आजे का बूले अरे मेरी मॉथ के बारे में वो वो हाफ वो वो कुल विनूत कामली इने मेरा तिरे कुछ अरे हाँ पाहँ गवाँ वकीन मैं कमेडी सरक्स 2020 दख ख ती कामली का आइक उचिक्षैक मेरा गई गड़क हाँ यह बता तू केसे मरा तू नियचे बारे पूचिया उबुहाँ थाजत उपनमा यह माँ अर्च रचल कर दो कर दो कर दो कर दो करता है और उपर दिन को काम करता है आख तिम लोग और आखी गर्ट क्या थे ढूर आख तुम लोग मरे कैसे बहुत लंभी कानी है एक रात की बात है तुपर के तीन बजय थे रहा था हां सामने से टांगो वाली यारी थी कौन थी वो? मै बहुत मिला कहूं पूरी सुना हां है उने मेरे तांगे में बेठी हां तांगा शूरू होता है हाँ तायर कंचर नहीं, हावेली आ गई अच्छा हावेली आ गई हावेली जो मेरे पिच्छों बेड़ी थी हाव वो उत्री हाव बिना पैसे दिये सीधा हावेली में खुष गई तो तू भी ले ने खुष किया तो यहावेली आ गई हाव फिर देखा सामने हावेली का बड़ा दर्वाजा फिर? फिर दूसरा वळा दर्वाजा फिर? फिर मैं अंदर गया अंदर देखा मैं हाव बिली भोक रही थी लेकिन यह तो बिली की अवास नहीं है मेर को बिली का साउंड नहीं आता ना भई पाउ पिर चाहुआ हो आगे बिल्कुल शहीं बोली उने मेर वागे मैं उसके पिछू वो मेरे आगे मैं उसके पिछू पिर पिर क्या मैं आइस्ता से हलो से अपनी हाता को लेके उसके शॉल्डर पे राखा शॉल्डर पे? हाओ मैं बोला खटकटाया ठक तुक तुक उने पल्टी मैं देखा हाँ हाँ वो चुडेल थी कौन थी? आरे वो चुडेल नहीं थी भाही उने मेरी जोरू थी मेरी बीवी थी वो आरे वो चलू जा ये पीवी नहीं है ये सॉनी टीवी है तो इसको बुलाना ये चुडेल कुल बल्थी है वीडर बल्थी है आजा मेरे गले लग जा कलर लग जाएगा वाँ, फंटास्क थीक्यू थीक्यू कटास्क वी-एपी वी-एपी ये थे शान वीवी दूलि गीश थे ओर थे जी दूलिंग जार वी-दूलु, नही और फिगरो राव तो भीच्शो को बिए-खर राय geldो आपी-शे सॉपराइ continuar मेरे लिए इतना बड़ा यस अप्राइस है युह दिस अच्छली आ टूली और यॉर्ण शॉस्पंस फील विकॉर वास पूली बस्पंस लाइस तोन टी बहुत बड़ीया किया थो ना है वहॉत बहुत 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 बड़ीया चाहिए मुझे लगता है इंका कॉंपटिशन ही नहीं कोई विएपी साब आपकी जितनी तारीफ करें उतनी काम है आपके परफॉरमंस के लिए दो हाथ काम है जैसे आपके चार हाथ चाहिए थाइंक यू विएपी थाइंक यू प्रिंस यहां दर्ना मना है पर हसना दवा है और उसी हसी को आगे बढाने आ रहे हैं प्रिंस अपना लाइफ फोन कॉल लेकर तो आज फिर एक बेचारी की बारी तो ओवर तो यू प्रिंस थाइंक यू थाइंक यू थाइलो जी, सरोज जी बोल रही है जी, नमस्ते, मैं रजेंदर गुपता बोल रहा हूं दोर-टोर फिल्म से यह इस वस रिगार्डिंग फिल्म जो फ्लोर्स पर जा रही है और ऑगिस्ट में ये एक आक्शन ड्रामा कॉमेडी फिल्म है जिसमें ज्यादा आक्शन होगा मैं चाहता था कि मतलब जो खुरियोग्रफी है इचुट बी एक्शन बेस्ट मतलब पाह ओके हाँ मतलब डांस भी हो और ड्रामा भी हो लेकिन फाइट सिक्वेंस इंक्लूजव हो तो आपसे अच्छा तो कोई हो यह नहीं सकता आप जैसे कहीं तो कोई ऐसे डांस फॉर्म्स इंक्लूदिंग मास्यलाच कोई आपके जहन में है आपके दिमाग में है कोई मतलब जो आप नया कुछ नयापन इसमें आप ला सकें Okay I'll walk on it नहीं नहीं You don't have to walk on it आप उस रहा पर नहीं चलिए आप सिरफ गाइड कीजिह उन अक्तर को और अक्तरस को अर अक्त्रस को Aa Yeah, तोई रही, चोरोग्राप्य को मेरी होगी ना No No Korea No That is वो ठीक है Location It's basic No, no, no Choreography मेरी होगी No, Korea कोई International project है लेकन We won't be traveling so far एक भंगड़ा और नहीं कर दो खूट खूटा पूटा पूटा दो आधा स्विव नाधान हो जिए प्रेशा मांदर ताहिए प्रिंस के लिए एक बार फिरसे जूरदार तालिया। प्रिक्षाइब के लिए वक्त आगया है इस पाइन चिलिंग और रिप टिकलिंग शाम को खतम करने का लेकिन होरर की इस कामिडी के बाद अब बारी है कुछ सस्पेंस की तो कौन है आज की जोडी आफ ते मैच ये जानने के लिए मैं हमारी सारी भूतिया जोडी को स्टेज पर बुलाना चाहूंगी आईए हमारी चारो भूतिया जोडी के लिए जोरदार तालिया तो आज के होरर स्पेशल की जोडी आफ ते मैच है राजा ए निगार कुछ अर चुडेलों को तो आपने हस हस के सहलिया पर हमारे अगले एपिसोड में कुछ उम्दा शायरों की घटिया शायरी सुनने के लिए जरूर आईएगा महफिल सजेगी सेम टाइम सेम चैनल पर तब तक के लिए हमारे जोक्स को याद करते रहिये and keep laughing. See you next week!